संस्कृत कविता में वंदनाएँ प्रस्तुत हैं। मेरा निवेदन यह रहता है कि प्रातःकाल ही हम देवी देवताओं की वंदना तो करते ही हैं और करनी भी चाहिए, किंतु हमारी उतनी ही वंदनीय विभूतियाँ हैं भारत धरित्री, हमारी राष्ट्रमाता, उतनी ही वंदनीय है संस्कृत भाषा। इन सब पर वंदना की कविताएँ हैं। भारत वसुंधरा की वंदना है। हिमगिरि धवल किरीटा, गंगा यमुनोत्तरीय कृत शोभा, दक्षिण जलधिक्षालित चरणा, भारत वसुंधरा जयति। हिमालय का मुकुट पहने हुए, गंगा और यमुना के वस्त्र पहने हुए यह भारत माता है। दक्षिण समुद्र जिसका चरण धोता है। हिमगिरि धवल किरीटा, गंगा यमुनोत्तरीय कृत शोभा, दक्षिण जलधिक्षालित चरणा, भारत वसुंधरा जयति। भारत एक ऐसा देश है जिसमें अलग अलग ऋतुएँ, छह ऋतुएँ बिल्कुल अलग अलग रंग लेकर आती हैं। ऋतुओं का वर्णन है घनाक्षरी छंद में, जिसे कवित्व भी कहते हैं। नाना वृक्षवल्लर्योत्र रोहन्ते वसन्ते, ततो ग्रीष्मे दिग्दिगन्ते रश्मिमाली दीप्तिमास्तृणाति, परितः प्रभूत भूरिकर्षा भान्ति वर्षा यत्र, शरदि शशाङ्करुक्प्रकर्षात् भूर्मुदं ददाति। तूलिका निवीता यत्र हेमन्ते रमन्ते जनाः, शिशिरे स्वदन्ते वह्नितापाः पवने प्रवाति, श्रेयसी समस्तसमयेषु गिरिस्थेयसीयं प्रेयसी प्रकृतिदेव्या भारत धरित्री भाति। यह धरित्री ऐसी है जिसमें हर ऋतु के अलग अलग रंग हैं अलग अलग छटाएँ हैं। वसंत में फूल खिलते हैं, ग्रीष्म में सूरज जमकर तपता है, वर्षा में निरंतर खेतियाँ होती हैं और शरद में चंद्रमा की चमक से लोग आह्लादित होते हैं। हेमंत में रजाइयों की बाढ़ आती है और जाड़े के दिनों में वन्य ताप, आग ताप कर सारे गाँवों में गर्मी पाई जाती है। इस प्रकार विभिन्न ऋतुओं में स्थिरता देने वाली प्रकृति की प्रेयसी यह भारत धरित्री है। नाना वृक्षवल्लर्योत्र रोहन्ते वसन्ते, ततो ग्रीष्मे दिग्दिगन्ते रश्मिमाली दीप्तिमास्तृणाति, परितः प्रभूत भूरिकर्षा भान्ति वर्षा यत्र, शरदि शशाङ्करुक्प्रकर्षाद् भूर्मुदं ददाति। तूलिका निवीता यत्र हेमन्ते रमन्ते जनाः, शिशिरे स्वदन्ते वह्नितापाः पवने प्रवाति, श्रेयसी समस्तसमयेषु गिरिस्थेयसीयं प्रेयसी प्रकृतिदेव्या भारत धरित्री भाति। भारत में इन दिनों में जो विकास के कार्य हो रहे हैं और जन जन में जो उत्साह दिखलाई दे रहा है, उसकी भी वंदना है। काबेरी शतद्रु चंबलादि जलबंधा, भूमिकर्षण प्रबंधा नव्यरीत्या भृशमासतां भूमि परिष्कारो स्वारोग्य प्रसारो भूरि निःशुल्का समस्त जन शिक्षा च प्रकाशताम। गेहे गेहे भातु जल विद्युतां प्रकाशोऽधुना लोकाराधनस्य लक्ष्यमाप्य जनाः शासतां नानानव्यनिर्माणैरपूर्वधनधान्यधरा भारत वसुंधरासौ विश्वम्भरा भासताम। हमारी भारत वसुंधरा शीघ्र ही विश्वम्भरा बन जाएगी। विश्व भर में इसका झंडा बुलंद हो रहा है। क्यों? कि इसमें कावेरी, सतलज और चंबल, इन सब के जो बांध हैं, उनसे जल मिलने लगा है। नई प्रकार की खेतियाँ होने लगी हैं, भूमि का परिष्कार हो रहा है, आरोग्य पर ध्यान दिया जा रहा है और निःशुल्क शिक्षा दी जा रही है। ये सब इस भारत की वंदना के ही तो प्रकार हैं। घर घर में जल विद्युत का प्रकाश हो रहा है और लोक शासन हो रहा है। इस प्रकार अनेक नव्य निर्माणों से जिसमें नए धन धान्य आ रहे हैं, ऐसी यह भारत वसुंधरा विश्वम्भरा बनेगी। कावेरी शतद्रु चम्बलादि जलबंधा भूमिकर्षण प्रबंधा नव्यरीत्या भृशमासतां भूमि परिष्कारो जनेष्वारोग्य प्रसारो भूरि निःशुल्का समस्त जन शिक्षा च प्रकाशताम। गेहे गेहे भातु जल विद्युतां प्रकाशोऽधुना लोकाराधनस्य लक्ष्यमाप्य जनाः शासतां नानानव्यनिर्माणैरपूर्वधनधान्यधरा भारत वसुंधरासौ विश्वम्भरा भासताम। ये वंदना तो भारत धरित्री की है। संस्कृत भाषा जो विश्व की प्राचीनतम भाषा है, उसकी वंदना के बिना क्या कोई प्रातःकालीन वंदना पूरी हो सकती है? उसकी प्रशस्ति है शिखरणी छंद में। यया लोके वेदाः परिकलित भेदाः प्रकटिताः स्मृतीनां धात्रीया प्रसवनकरीयोपनिषदां समस्तत्रैलोक्ये ह्युपदिशति आध्यात्मिकपथं स्फुरद्दिव्यज्योतिर्जगति जयतान्निर्जरगिरा। निर्जर गिरा यानी अमर भा अमर भाषा, जिसने वेद पैदा किए, जिसने स्मृतियाँ हमें दी, जिसने उपनिषदें दी और जिसने अध्यात्म का पाठ सारे विश्व को पढ़ाया, ऐसी निर्जर गिरा अमर भाषा वंदित है। यया लोके वेदाः परिकलित भेदाः प्रकटिताः स्मृतीनां धात्रीया प्रसवनकरीयोपनिषदां समस्तत्रैलोक्ये ह्युपदिशति आध्यात्मिकपथं स्फुरद्दिव्यज्योतिर्जगति जयतान्निर्जर गिरा। इसके अतिरिक्त अन्य कई ऋण हैं हम पर संस्कृत भाषा के। ययैवादौ सृष्टा नरजगति सभ्यत्व सरणिः यदीयं साम्राज्यं क्वचन समये प्राज्यमभवत्। यतो मूस्सम्भूता जगदुदरसूता नरगिरो गिरासौ गैर्वाणी जयति वरवाणी परिवृढ़ा। जिसने विश्व को मानव के पुस्तकालय की सबसे पहली पुस्तक ऋग्वेद दी, जिससे समस्त भाषाएँ पैदा हुई। संस्कृत भाषा समस्त भाषाओं की जननी कही जाती है। ऐसी गीर्वाण गिरा वंदित है। यैवादौ सृष्टा नरजगति सभ्यत्व सरणिः यदीयं साम्राज्यं क्वचन समये प्राज्यमभवत्। यतो मूसम्भूता जगदुदरसूता नरगिरो गिरासौ गैर्वाणी जयति वरवाणी परिवृढ़ा। पृथ्वी छंद में कुछ वंदना है, जिसमें संस्कृत की, संस्कृत भाषा की जो शास्त्र सामग्री है, उसे प्रणति की गई है। स्फुरन्निगमवाङ्मयी स्फुटकिरीटशोभावती पुराणरशनावती स्मृतिमनोज्ञमालावती इयं मुनिमनीषिणां हृदयमन्दिरे भास्वती समस्त सुषमावती सुरसरस्वती सेव्यताम। ये हमारी संस्कृत भाषा मुकुट पहने हुए है वेद का, पुराण की रचना पहने हुए है। मुनि और मनीषियों के हृदय मंदिर में इसकी मूर्ति हमेशा रहती है, उसकी हम वंदना कर रहे हैं। स्फुरन निगम वाङ्मयी स्फुट किरीट शोभावती पुराण रशनावती स्मृति मनोज्ञमालावती इयं मुनिमनीषिणां हृदय मंदिरे भास्वती समस्त सुषमावती सुर सरस्वती सेव्यताम। अब ये संस्कृत भाषा जितनी पुरानी है उतनी ही नई भी है, ये आश्चर्य की बात है। आज भी इसमें नई नई शैलियों का साहित्य सृजित हो रहा है और सारी भाषाओं को यही शब्दावली दे रही है। नवीन कविता कला ललित गद्य नाट्यादिकम यया नवयुगेप्यहो सरसवाङ्मयं सृज्यते। यया भरतभूगिरः स्वगुणदोरकैर्गुम्फिताः समष्टि सुकृताय सा सुरसरस्वती सेव्यताम। संस्कृत में नए ढंग की, नई शिल्प की कविताएँ लिखी जा रही हैं, ललित निबंध लिखे जा रहे हैं, नए नाटक, आकाशवाणी दूरदर्शन के नाटक इसमें लिखे जा रहे हैं और सारी भाषाओं को एक सूत्र में बांधने वाली, अपने गुण की, के सूत्र में बांधने वाली यह सुर सरस्वती सबके पुण्य से ही निरंतर फल रही है, फूल रही है। नवीन कविता कला ललित गद्य नाट्यादिकम यया नवयुगेप्यहो सरसवाङ्मयं सृज्यते। यया भरतभूगिरः स्वगुणदोरकैर्गुम्फिताः समष्टि सुकृताय सा सुरसरस्वती सेव्यताम। यह जानकारी कम लोगों को ही होगी कि आज उच्चतर शिक्षा में जो शब्दावली चल रही है समस्त भारतीय भाषाओं में, चाहे बांग्ला हो, चाहे तेलुगु हो, वह संस्कृत की दी हुई है और हिंदी में तो संस्कृत की ही नवीन शब्दावली इस समय पढ़ाई जा रही है। अंतिम वंदना उसी की है। ययोच्चतर शिक्षणे नवनवीन शब्दावली नवप्रविधि सम्मता सपदि संस्तुता लक्षशः। समस्त जगतीतले प्रथम वाक्स्वरूपे स्मृता जयत्यमर भारती भरत भूमि संजीवनी। उच्चतर शिक्षा के लिए नवीनतम शब्दावली नई टेक्नोलॉजी के अनुसार लाखों शब्दों के रूप में जिसने हमें दान में दी है और समस्त पृथ्वी में पहली वाणी के रूप में जिसकी वंदना की जा रही है, वह भारत भूमि की संजीवनी है हमारी संस्कृत भाषा। ययोच्चतर शिक्षणे नवनवीन शब्दावली नवप्रविधि सम्मता सपदि संस्तुता लक्षशः। समस्त जगतीतले प्रथम वाक्स्वरूपे स्मृता जयत्यमर भारती भरतभूमि संजीवनी। जयत्यमर भारती भरतभूमि संजीवनी।